नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel Kalpana all in one पर। आज मैं आपसे बात कर रही हूँ निर्जला एकादशी के बारे में। हिंदी पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष की एकादशी को निर्जला एकादशी मनाई जाती है। इस व्रत को 2 जून को रखा जा रहा है। इस दिन साधक भगवान श्री विष्णु की पूजा व्रत करते हैं, उनकी उपासना करते हैं। एकादशी का बहुत बड़ा महत्व होता है। निर्जला एकादशी का अगर आप व्रत करते हैं तो आपको जितनी भी एकादशी पूरे साल में आती हैं उसका पूरा फल आपको सिर्फ और सिर्फ निर्जला एकादशी के व्रत और पूजन से मिल जाता है। निर्जला एकादशी इस बार 1 जून दोपहर दो बजकर सैंतालीस मिनट से प्रारंभ होकर 2 जून को बारह बजकर चार मिनट तक समाप्त हो रही है। जिन लोगों ने भगवान विष्णु की पूजा कर व्रत किया है वह पूजा आप बारह बजकर चार मिनट तक कर सकते हैं। निर्जला एकादशी में आपको लहसुन प्याज का परहेज करना होता है। उसके बाद आपको सुबह उठकर ब्रह्म मुहूर्त में उठकर श्री भगवान विष्णु की पूजा करनी है। गंगा जल से स्नान करके आचमन करके संकल्प करना है। पीले वस्त्र धारण करके सूर्यदेव को अर्घ देना है। इसके बाद श्री हरि विष्णु की पूजा पीले फूल, फल, अक्षत, ध्रुवा, चंदन आदि से करें। इसके लिए सबसे पहले आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। अब निर्जला एकादशी की कथा पाठ करें, आरती करें। पूरे दिन निर्जला उपवास रखें। इसलिए अपनी सेहत के अनुसार व्रत करें, जैसा आपको लगे। अगर आपकी सेहत ठीक नहीं है तो आप सिर्फ poojapath कर सकते हैं। आरती अर्चना करने के बाद आप फलाहार ले सकते हैं। अगले दिन नित्य दिनों की तरह पूजा व्रत खोलकर ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देकर आप भोजन कर सकते हैं। ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।